Dear Students, Good Morning आज हम Chapter No. 2 of Unit 2 यानि कि Chapter No. 4 हो गया है वैसे ये टोटल अगर हम देखें जिसका Heading था The Bubble, The Straw and The Shoe उसका पहली Heading Exercise का पहली Heading कर रहे हैं और पहली Heading है Reading is Fun चिक है? Reading is Fun मतब पढ़ना जो है वो मज़ेदार है आनन्द में है ठिक है? उसमें आनन्द आता है पहला Question है Question No. 1 Name the Three Friends कि जो जो Chapter है उसमें जो Three Friends थे वो कौन? कौन थे? उनके नाम बताने है ठीक है? Name the Three Friends Three Friends का नाम बताना है यहाँ पर Full Stop आएगा Question Mark नहीं आएगा क्योंकि Question Words से Start नहीं हुआ है ठीक है? Answer देखो क्या है इसका? The Three Friends Are The Bubble यहाँ कोमा लगाएंगे ध्यान रखना कोमा है यहाँ पर कोमा कैसे बनाते हैं? देख लो ऐसे बनाते हैं ठीक है? Bubble The Straw And The Shoe तीम फ्रेंट से Bubble Straw And Shoe उसके बद सेगेंड कोशिन है Weher क्या है यह? Weher W-H-E-R-E Weher Did They Go One Day कि वो एक दिन कहां गए थे? चीक है? कहां गए थे वो? Question mark लगावा है देखो Question mark लगाना है यह चीक है? चो कि व-H word से start हुआ है यह तो answer क्या देखो? One Day All The Three Friends Went To A Forest एक दिन सभी तीनो Friends ठीक है? Went गए देखो Weher Did Go था ना Go का Went बन गया यहां पे चीक है? जब Did आता है ना Go के साथ तो Went बन जाता है ठीक है? One Day All the Three Friends Went To A Forest तीनो Friends एक दिन जंगल में गए ठीक है? अगला कोशिन देखो What Did They Want To Do What का कोशिन है? फिर से वह वर्ड है तो Question मार्क लगाएंगे यहां पे ठीक है? What Did They Want To Do We वह क्या करना चाहते थे? ठीक है? They है ना? दे का मदब वह ठीक है? Want का मदब चाहना ठीक है? और Did है तो थे चाहते थे Past में बात कर रहे हैं ठीक है? तो Answer अब जब Did के साथ Want है Did के साथ Want है तो Want का Wanted हो जाएगा ध्यान लगना ठीक है? Wanted हो जाएगा They Wanted To Cross A River वो एक River को Cross करना चाहते थे है ना? देखा था ना Lesson में हमने कि वो क्या करना चाहते थे? एक River को Cross करना चाहते थे तो ये Question है What did they want to do? कि वो क्या करना चाहते थे Did आया Question में और Want आया ठीक है जब Did आया जाता है इसनों तो Past की बात कर रहे होते है मैं तो पहले समय जो चला गया उसकी बात कर रहे होते है तो इसलिए Want का क्या हो जाएगा? Wanted हो जाएगा अगली heading है Next heading है Let's Talk कि आओ चलो बात करें चिक है? इसका meaning यह है अब class में होते तो मैं आपसे पूछती और मैं अभी live class में भी आपसे पूछूँगी चिक है? अब देखो question number one How do you make bubbles? How do you आप कैसे make मतब बनाते हो bubbles अब कैसे bubbles बुलबुले बनाते हो हमसे यह पूछा गया है तो आप बच्चों सोचों कैसे बनाते हो बुलबुले? ओके सोच लिया? अब मैं answer बताती हूँ हम बुलबुले liquid soap और water को मिला कर बनाते हैं या फिर detergent और water को भी मिला कर बनाते हैं कभी-कभी तो मैं answer क्या लिखूँगी? जातर वैसे liquid soap जो hand wash होता है या फिर liquid soap होता है उससे हम बनाते हैं बबल्स answer क्या है? I make मैं बनाता हूँ या बनाती हूँ bubbles बुल-बले from किसे बनाते हैं? बुल-बुले का मतर से किसे liquid soap and water solution ठीक है? liquid soap और पानी के solution से मतरब पानी को और liquid soap को मिला के मैं बुल-बुले बनाता हूँ या बनाती हूँ तो answer I make bubbles from liquid की spelling देखो L-I-Q U-I-D liquid soap S-O-A-P पता ही होगा and water W-A-T-E-R water solution solution की spelling भी अच्छा से देखो S-O-L-U-T-I-U-N solution ठीक है? ओके question number two और हमेशा ध्यान रखो ये question mark लगाया देखो मैंने लगाया है न तो ध्यान रखना ये लगाना है What do you wear on your feet? question mark ठीक है? कि आप अपने पैरों में क्या पहनते हो? ठीक है? wear मतलब पहनना ठीक है? on your तुम्हारे ठीक है? fit on का मतलब पर ठीक है? कि तुम्हारे पैरों पर या पैरों में क्या पहनते हो? तो answer देखो I wear मैं पहनता हूँ या पहनती हूँ shoes coma coma लगाया ध्यानक ना ये coma लगाना है पहले भी बताया था ना मैंने sandals फिर से coma shocks ठीक है? shocks भी पहनते हैं sandals पहनते हैं shoes पहनते हैं sleepers पहनते हैं sleeper भी लगा सकते हैं हम या पर चिज़े पहनते हैं जयसे sleeper मैंने लिखा नहीं है पर चब पल जो होती है वह नहीं लिखी मैंने तो इसलिए मैंने etc लगाए एक मतब क्या है कि जो चीज़े लिखी है ना इनके अलावा और भी चीज़े है यहां पर इटी सी और डोट लगता है देखो बिंदी लेगी हुए ना ठीक है ओन माई फिट ठीक है मैं अपने पैरों में पहनता हूं यह पहनती हूं क्या क्या पहन सकते हैं फिर से अनसर देख लो एक बार आई वीर शूस सैंडल्स शॉक्स एटसेक्टरा ओन माई फिट ठीक है अब थर्ड कोशिन देखो हाव वुड यू क्रोस ए रीवर की आप एक रीवर को कैसे क्रोस करोगे चिक है तो कैसे करेंगे हम क्रोस बोट से करेंगे चिक है I would cross a river on a boat ठीक है कि मैं river को cross करूँगा एक boat पर यह करूँगी ठीक है cross की spelling c-r-o s-s cross ठीक है s-s को हम double s भी बोलते हैं कभी-कभी तो कैसे cross करेंगे हम boat पे cross करेंगे तो यह question थे let's talk के उसके बाद देखो उसके बाद third जो part है वो है let's share आओ share करें अपनी बातें ठीक है put these doing words doing words मतलब काम वाले शब्द है ठीक है doing words का मतलब काम वाले शब into the sentences जो हमें नीचे sentence दिये गए है उन में यह जो words दिये ना हमें यह काम वाले words है मतलब doing words है doing words d o i n g doing और w o r d s words ठीक है doing words का मतलब काम वाले शब्द काम वाले शब्द काम वाले शब्द क्यों क्योंकि यह काम कर रहे हैं हम इनमें कुछ ने कुछ ठीक है काम वाले शब्द, इनको हम action words भी बोलते हैं, ठीक है, अब देखो क्या है jumped मतब गूदना, shook मतब अपने आपको हिलाना, stressed मतब अपने आपको खीचना, फैलाना ठीक है, फैलाना भी कह सकते हैं, breast का मतब फूटना सारे काम हो रहे हैं यह इसलिए doing words है, तो यह इनमें जो sentence दिये हैं, इनमें पूट करने हैं, ठीक है, देखना है कैसे सही बनेगा sentence the straw dash, इसको dash बोलते हैं, himself from one bank to the other कि जो straw थी, उसने अपने आपको एक किनारे से bank का मतब किनारा ठीक है, किनारा एक किनारे से दूसरे किनारे की तरफ फैला दिया ठीक है, stretched कर दिया तो क्या आएगा यहां पे s-t-r-e-t-c-h-e-d stretched stretch का मतब, फैला न उसके बदेखो the shoe dash on the straw the shoe था, वो stroke के उपर क्या हो गया, jumped हो गया है न, कूद गया jumped हो गया j-u-m-p-e-d jumped चीक है jump का मतलब कूद न, जो shoe है, वो stroke के उपर कूद गया, चीक है कूदा, कूदा आएगा क्योंकि past में है, यह कूद गया, the bubble dash and dash with laughter, देखो, l-a-u-g-h-t-e-r l-a-u-g-h-t-e-r laughter, laughter मतलब हसना या हसा ठीक है and dash with a big bang जो bubble था, वो क्या हुआ shook महला हिला shook आप देखो, शुक को दो बार तो नहीं दिया वह हमें उपर, लेकिन हमें यहापे क्या करना है, शुक and शुक, क्योंकि वो हिला और हिला, हमने बड़ा था ना, lesson में दो बार आया था, शुक and शुक, ठीक है, दो बार शुक आएगा, शुक आएगा, शुक आएगा, शुक with laughter and burst, क्या आएगा यहाँ पर अब, burst आएगा, बी यू आर एस टी, ब्रस्ट, with a big bang, जो bubble है, वो हिला और हिला, मतब, laughter, laughter से हिला, मतब, आपने वो जो हस रहा था, तो वो हिल रहा था है ना, शुक, मतब हिल रहा था, हिला, laughter के साथ, हसी के साथ, and brushed, और foot गया भी थे, big bang, एक बड़े धमाके के साथ, let's draw, अब next है, देखो, next head, अब यह जो fill in the blanks हैं, यह copy पर भी करने हैं, और book में भी करने हैं, let's draw, trace the journey of a tadpole, trace करना है, trace का मतब जो देखो, यहाँ पर dots दिये गए हैं, इनके ऊपर हमें pencil से draw कर, इसका मतब है, trace करना है, okay, यहां से start करना है, arrow दिया हुआ है, ऐसे trace करते जाना है, ऐसे, और इसको पूरा, कहां तक बनाना है, यहां तक, देखो, यह क्या हुआ, यह देखो, tadpole था पहले, ठीक है, ध्यान देखो, यह tadpole था, एक पड़ल है, एक गड़ा है, ठीक है, एक ग जड़े में एक tadpole है, पहले देखो, यह कूद रहा है, और यह कहां गया, pond में, ठीक है, थोड़ा सा यह develop हुआ, ठीक है, उसके बाद lake में आया, फिर कहां गया, river में, यह तीनों चीज़ों में रहता है, जुरूरी नहीं है, ऐसे आ जाए, ठीक है, लेकिन यह cross करके river में आ बनता है, tadpole से, क्या बनता है, frog बनता है, tadpole पहले पानी में रहता है, और फिर वो frog बन जाता है, और फिर भार भी आ जाता है, पानी में भी चला जाता है, भार भी आ जाता है, frog तो दोनों जगहे रहता है, लेकिन जो tadpole है, वो पानी में रहता है, चीक है, तो आगे देखो क्या लिखा हुआ है I am a frog now कि मैं अब एक frog हूँ क्योंकि पहले वो tadpole था देखो tadpole दिखा रखा है और अब वो frog है ये बोल रहा है वो ठीक है next page पे आओ next page पे क्या करना है draw the bubbles bubble draw करने है bubbles बनाए इस बच्चे ने और bubbles की shape कैसी कैसी बन रही है देखो इसके अंदर a लिखा हुआ है इसको trace करना है trace का मत इसके उपर pencil से ऐसे इसके साथ साथ चलना है यहां से start करते हैं हम a बनाना ठीक है और ऐसे ऐसे बनाते हैं वापिस आते हैं फिर पहले उपर जाते हैं फिर वापिस आते हैं या फिर सीधा उपर से start कर सकते हैं पहले ऐसे ब ऐसे बनाना पहले डंडा लगाओ फिर ऐसे करो चीक है फिर F बनाया है F कैसे बनाते हैं ऐसे नीचे तक लेके जाओ और फिर ऐसे कर दो चीक है तो इनको trace करना है ऐसे फिर E ऐसे यहां से start करना है आइसे लेके गए और ऐसे बना दिया फिर D ऐसे start किया यहां तक लाए और फिर ऐसे मिला दिया चिक है बिल्कुल उसके 7 सा डंडा कीचणा होता है वो D बन जाए उसके बाद H देखो H कैसे बनाना है ऐसे सीधा डंडा लगाया एक और फिर S बना दिया उपर से और ऐसे कर देते हैं, और फिर ऐसे कर देते हैं, ऐसे ही, L है, I है, देखो, बिंदी लगी यह न, I है, एक डंडा, और उसके पर एक बिंदी, I बनता है, small letters हैं यह सारे, यह सारे कैसे letter है, small letter है, capital नहीं है, है न, ओके, यह हो गया, अब यह सिर्फ trace करने है, बुक में करना है, यह, और copy में लिख सकते हैं, A to, I तक, J भी है, sorry, देखो, नीचे J भी है, ओके, यह ऐसे, I की तरह ही बनाना, लेकिन थोड़ा सा, ऐसे मुड जाएगा, कारभ हो जाएगा, और उपर बिंदी लगानी है, तो J बन गया, ओके, यहां पर sing भी, एक song भी है, छोटा सा Hope a little, jump a little, देखो, क्या लिख रखा है, Hope a little, jump a little, one, two, three, run a little, देखो, run a little, skip a little, tap, one, knee, bend a little, stretch a little, nod your head, yarn a little, sleep a little, in your bed, देखो, क्या कहा रहा है, Hope a little का मदब थोड़ा jump करो, दोनों पैरों से, jump जो करते हैं, वो hopping होती है, jump a little, jump का मदब एक पैर से भी कर सकते हैं, ठीक है, एक पैर से, फिर दूसरे पैर से, दोनों पैरों का यूज़ कर सकते हैं, one, two, three, run a little, मदब थोड़ा दोडो, skip a little, मदब रसी कुदो, tap one, knee, knee को ऐसे, गुटने को, ऐसे हाथ से, ऐसे थपकी देनी है, मदब मुड के, ठीक है, band a little, थोड़ा मुडो, stretch a little, अपने बाजो को ऐसे फैलाओ, फैलाना होता है, stretch का मतलब, node your head, अपने सिर को हिलाओ, ऐसे, नीचे की तरफ, जैसे हाँ भरते हैं, हाँ, ऐसे किसी को हाँ बोलते तो, node होता है, वो भी, हिलाओ, अपने सिर को हिलाओ, ठीक है, यान a little, जमाई लेना, जब हम सोना चाहते हैं, तो हमें, क्या आनी शुरू हो जाती है, जमाई आनी शुरू हो जाती है, ऐसे सोने की, ऐसे आती है हमें, वो यान होता है, sleep a little, थोड़ा सो, in newer bad, अपने bad में, 8, 10, 7, or 9, और इनको, इनको dots को मिलाना भी है, चीक है, ताकि ये dark बन जाए, now trace the numbers, और trace करना है, बोला है, अब देखो, कितनी balls है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 है, तो 7 से हमें, S, E, V, E, N, लिखा भी हुआ है, उसके साथ हमें मिलाना है, उसके बाद देखो, ये 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 है ये, तो 8 से मिला है बाद देखो, E, I, G, S, T, इसका spelling है, 8 की, उसके बाद देखो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 है, तो 9 से match करना है इसको, और 9 की spelling है, N, I, N, E, और इस 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 है ये, 10 के साथ मैच कर देंगे, 10 की spelling, T, E, N, 10, ठीक है, अब है, think time, सोचने का समय है, look at these objects, इन objects को देखो, जो नीचे दिये गए हैं सारे, put them into a tub of water, उनको एक पानी के tub में put करो, put का वंदर डालो, say which one will float, और कहो, कि कौन सा float करेगा, float मदब तैरेगा, ठीक है, and which one will sink, और कौन सा डूब जाएगा, ठीक है, कौन सा तो float करेगा, और कौन सा sink हो जाएगा, ठीक है, float का मदब तैरेगा, कौन सा तैरेगा इन चीजों में से, और कौन सा sink हो जाएगा, ठीक है, आप देखो, ribbon है, जो वो बहु करेगा लेकिन मार्बल क्या हो जाएगा सिंक हो जाएगा सिंक हो जाएगा डूब जाएगा लीफ भी फ्लोट करेगा स्टोन डूब जाएगा सिंक हो जाएगा स्टिक फ्लोट करेगी स्टिक फ्लोट करेगी पेपर फ्लोट करेगा स्ट्रो भी फ्लोट करेगी हलकी होती है यहां तो इनके नीचे आप लिख देंगे float जैसे FLOAT float यहां पर भी float sink लिख देंगे यहां पर SIN के leaf के नीचे float stone के नीचे sink stick के नीचे float paper के नीचे float straw के नीचे float shoes के नीचे sink और spoon के नीचे side में लिख देंगे जगा नहीं है तो sink ठीक है next page पर आजाओ अब देखो यहां पर learn to write ठीक है कि कैसे लिखना है हमें सीखना है क्योंकि हमारी अभी हमें यह बनाते हैं जब हम इनको trace करते हैं या color करते हैं तो हमारी लिखने की capacity बढ़ती है तो देखो draw the well draw करना है well को पूरा जहां पर dots है उन सबको मिला देना है तो draw हो जाएगा color it उसको color करना है and say the rhyme loud और यह जो नीचे एक rhyme दी हुई है poem दी गई है उसको आपको बोलना है a bell fell in the well चिक है ding dong ding dong bell क्या कह रहा है देखो एक bell नजर आ रही है bell के उपर bell है यह bell के उपर एक bell नजर आ रही है अब देखो क्या कह रहा है कि bell fell एक जो bell है वो गिरी चिक है गिर गई गिर रही है देखो यहाँ यह अलग हो गई है यहाँ से न तो इसलिए था गिरी इनदा वैल में कुए में ding dong ding dong bell ऐसे बोल रही थी ऐसे आवाज करती है bell की आवाज आती है घंटी की आवाज आती है तो उसके लिए हम कह रहे है ding dong ding dong bell इसके लिए कहा रहे है यह हमारा chapter is over ठिक है chapter complete हो गया है कुछ rhyming words हम करेंगे अभी कर लेते हैं वो हम rhyming word है यह देखो rhyming word है यह copy पर करने है cry cry मतलब रोना dry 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 मतलब सुखना try मतलब कोशिश करना dog fog log dog का मतलब पताई है fog मतलब कोहरा log मतलब लकडी ठीक है dine मतलब dinner के लिए यह यूज करते हैं ठीक है dine fine mine fine मतलब अच्छा mine मतलब मेरा cake shake take shake मतलब हीलाना take मतलब लेना तो यह कुछ rhyming words है इसके इलावा और भी rhyming word है ठीक है थोड़े से जैसे draw इसका straw ठीक है उसके बाद hen pen man भी हो सकता है इसका pit wit pit मतलब गड़ा wit मतलब उद्धी मानी dog यह हो गया dog लोग वाला blue glue glue blue तो color होता है blue glue मतलब जो paste हम use करते हैं ठीक है तो यह कुछ rhyming words है यह भी आपको copy पर करने है that's all for today's class इसी की साथ यह chapter खतम हो गया है